Hello everyone, मैं आज आप लोगों के साथ डिफरेंट stole के साथ डिफरेंट लुक करूँगी। स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊँगी कैसे ये इजी वे से हो जाता है। आप लोग अगर किसी पार्टी फंक्शन में जाना हो तो आप इजी वे से ये कर सकते हो और स्टेप बाय स्टेप आपको एक stole लेना है, उसके बाद आपको स्टेप बाय स्टेप इसमें प्लेटें डालनी है, सलवटें जो बोलते हैं साड़ी वाली। और उस स्टाइल में आपको सारी सलवटें इक्वल वे में ऊपर से लेके नीचे तक सेम डाल लेनी है। उसके बाद आपको अपनी एक साइड आपको शोल्डर पे रख लेना है, उसके बाद आपको इक्वल कर लेना है आगे से और पीछे से। और उसके बाद जो एक सलवट है उसको एक साइड से पकड़ के आपके जो भी ट्राउज़र पैंट कुछ भी पहना उसके अंदर आपको पिनअप कर लेना है अच्छे से, ताकि वो हिले नहीं। अच्छे से पिनअप होने के बाद आपको इस तरह से सलवटों को सही कर लेना है आगे और पीछे से, ताकि आपका जो डिज़ाइन आपको मतलब आगे से फ्रंट वाला जो सलवटें डालनी है वो अच्छे से हो जाए। उसके बाद आपको एक बेल्ट लेना है। बेल्ट आपका अगर हैवी हो, थोड़ा बक्कल जो बेल्ट का होल्डर होता है अगर वो हैवी है तो आप अच्छे से मतलब ड्रेस का डिज़ाइन यूनिक हो सकता है। जो लुक किया आपने क्रिएट करोगे वो अच्छे वाला हो जाएगा। इस तरह से आपको इसको फोल्ड करके बेल्ट को यहाँ पे फोल्ड करना है, जहाँ पर जहाँ पर आपने पिनअप किया है वहाँ उसके बीच जो स्पेस होता है वहाँ पर बेल्ट लगाओगे तो और अच्छा लगेगा। देखो गाइस, इस तरह से यह लुक आपका क्रिएट हो जाएगा। इस तरह से देखो फ्रंट लुक इस तरह से मैं आपको बैक लुक भी दिखाती हूँ। इसके बाद ये देखो गाइस, इस तरह से फ्रंट लुक आपका बन जाता है। आप बहुत प्यारे लगते हो, सिंपल लगता है और बट यूनिक भी लगता है। अगर आपने किसी पार्टी फंक्शन में जाना हो तो अच्छा लगता है। और उसके बाद जो ये फोल्ड किया होता है, अगर बेल्ट डालने वाला पिनअप नहीं हो तो आप इस तरह से इसको फोल्ड कर सकते। अगर होल्डर नहीं है बेल्ट के अंदर डालने वाला पैंट के साथ तो आप इसको बेल्ट इस तरह से आपको बेल्ट को आप फोल्ड कर सकते हो, इजी वे से हो जाएगा। ये देखो गाइज, मैंने इस तरह से सिंपल ड्रेस को पार्टी वेयर लुक क्रिएट किया है stole के साथ। Bye guys, channel subscribe, share, like.